Hello friends, ancient Indian history के सीरीज में आपका स्वागत है। यह वो सीरीज है UPSC जिस प्रकार से नए नए क्वेश्चन पूछ रहा है उन सबको कवर करने के लिए हम डिफरेंट मटेरियल्स को मिला के एक नया लेक्चर बना रहे हैं, जिससे सारे के सारे UPSC के द्वारा पूछे जाने वाले सवाल आसानी से सॉल्व हो सकें। इस सीरीज में हमारा बुद्धिज्म और जैनिज्म हो चुका है, होप करता हूँ आपने उनको देख लिया होगा। और हमने बताया था लास्ट वीडियो में कि नई अप्रोच हम स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम एंशिएंट हिस्ट्री को सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ेंगे। और वो सिस्टमेटिक तरीका क्या है कि हम ये वाली जो NCERT है, पुरानी वाली NCERT जो कि r s sharma जी ने लिखी है, famous historian of India, student of A L Basam, इन्होंने जो बुक लिखी है इसके इंडेक्स को फॉलो हम करेंगे और इसके हिसाब से एक एक चैप्टर को पढ़ते जाएंगे और कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आएंगी तो उनको हम अन्य सोर्सेज से ऐड करते जाएंगे। तो यही हमारी अप्रोच होगी और उम्मीद करते हैं इससे सारी चीज़ें कवर हो जाएं। यही हमारी जो NCERT है सबसे बेस मानी जाती है सारे हमारे UPSC के एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के प्रिपरेशन की। तो हम इसी बुक के Chapter 1 से स्टार्ट करते हैं। Chapter 1 देखिए, Chapter 1 को आप देखेंगे तो पाएंगे इस पूरे चैप्टर में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। अगर कुछ चीज़ें हैं भी तो वो बाद के चैप्टरों में और अच्छे से कवर हैं, तो इसकी चिंता हम नहीं करेंगे, हम Chapter 1 को ऐसे ही स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाएगा Chapter 2, modern historians of ancient India. ये चैप्टर में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको समझना चाहिए। कॉन्सेप्ट तो ऐसे कुछ खास है नहीं, लेकिन हमें बस ये समझना चाहिए कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं ऐसी जिनको हमें मेमोराइज करना है, कुछ कुछ फैक्चुअल चीज़ें यहाँ पे बनती हैं। ठीक है, अब इस चैप्टर की एक खास बात मैं आपको बता दूं कि ये चैप्टर जो है इस पर्सपेक्टिव में लिखा गया है कि किस किस तरीके से इंडिया की हिस्ट्री बिल्ड होना स्टार्ट हुई, पास्ट से लेके, मतलब ancient history, medieval history, modern history सबकी बात की जा रही है यहाँ पर। तो किस तरीके से इंडिया की हिस्ट्री बिल्ड होना स्टार्ट की और किस टाइप से पहले अंग्रेजों ने कुछ कंट्रीब्यूशन दिया और बाद में कुछ इंडियन राइटर भी उभर के आए। किस तरीके से जब अंग्रेज शुरुआत में लिखते थे तो वो, या तो इंडियंस को इंफीरियर टाइप का ट्रीट करते हुए लिखते थे, और किस तरीके से बाद में जो इंडियन राइटर आते हैं वो अपने आप को ज़्यादा ही सुप्रीम बताते हैं, ब्राह्मणिज्म को इवन सुप्रीम बताते हैं और इंडियन हिस्ट्री को वो ब्राह्मणिकल एंगल से भी देखते हैं। तो सारी चीज़ें इस चैप्टर में कॉन्सेप्ट यही रन होता है कि अंग्रेज लोग हैं थोड़ा एक्सप्लॉइटेटिव टर्म से लिखते थे और शुरुआत के इंडियन राइटर जो हैं वो ज़्यादा ब्राह्मणिकल पर्सपेक्टिव से लिखते थे, तो एक तरीके से वो कंप्लीट हिस्ट्री नहीं बताते थे, दोनों ही के दोनों बायस्ड व्यू रखते थे। तो कॉलोनियल व्यू जो थे, जब अंग्रेजों के टाइम में क्या हुआ कि 1776 की बात है, मनुस्मृति को ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में और उसका नाम दिया गया द कोड ऑफ जेंटू लॉज। उसके बाद आ जाएगा एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना होती है 1784 में कलकत्ता में।
और सर विलियम जोन्स जो हैं उन्होंने ट्रांसलेट किया अभिज्ञान शाकुंतलम को इंग्लिश में सत्रह सौ नवासी में। भगवत गीता को इसी प्रकार से ट्रांसलेट किया विल्किंस ने सत्रह सौ पचासी में। और हम देखें विलियम जोन्स ने एम्फसाइज किया कि सारी जो यूरोपियन लैंग्वेजेज हैं वो बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं संस्कृत और ईरानियन लैंग्वेजेस के। याद रखिए ये बात जो है मैक्स म्यूलर के आने से पहले की बात है। ये बात करीब करीब अठारह सौ सॉरी सत्रह सौ की बात है। इवन मैक्स म्यूलर जो हैं उन्होंने जन्म लिया था अठारह सौ तेईस में। मैक्स म्यूलर जो हैं फेमस जर्मन इंडोलॉजिस्ट थे। इन्होंने Indian language, Indian culture, Indian history पे काफ़ी स्टडी किया था और ये one of the prominent figure अपने टाइम के थे जिन्होंने कहा था कि आर्यन सिविलाइजेशन जो है वो कहीं ना कहीं ईरान से आती है, इंडिया में जाती है और यूरोप में चली जाती है। तो इन्हीं के अनुसार ये लोग कहते थे कि जो आर्यंस हैं वो कहीं ना कहीं रिलेटिव्स हैं यूरोपियंस के, और नाजी पार्टी जो थी उसी ने ये विचारधारा कॉपी कर ली थी और उन्होंने कहा था खुद को आर्यंस हैं, और नाजी पार्टी ने इसीलिए स्वास्तिका सिंबल भी कॉपी कर लिया था इंडियन ट्रेडिशन से। ये बात अलग है स्वास्तिका सिंबल जो है जैनिज्म से आता है, हिंदुइज्म से उतना उसका ज़्यादा लेना देना नहीं है। एक्चुअल में है, आप डीप में जाए तो है, लेकिन हम सतही रूप से ऐसा कह सकते हैं ज़्यादा ये प्रोमिनेंट जैनिज्म में ही था। तो मैक्स म्यूलर ने फेमस इंडोलॉजिस्ट थे और इनके अंडर में बहुत से ईस्ट ऑफ द वर्ल्ड यानी कि इंडिया, ईरान, चाइना इस टाइप के जो एरिया थे उनके फेमस लिटरेचर को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था और पब्लिश किया गया था sacred book of the east series में। इस बुक में चाइनीज, ईरानियन टेक्स्ट भी थे और इंडियन टेक्स्ट भी थे। अब ये देखिए, जिस तरीके से मैं अंडरलाइन करता हूं तो आपको एक पैटर्न समझ में आता होगा कि मैंने कई बार पढ़ा होगा इस बुक को, पूरी बुक मैंने कई बार पढ़ रखी है, जाहिर सी बात है पूरी बुक देख सकते हैं, बुक मैंने कई बार पढ़ी है। उसके बाद जो भी अगर कोई बहुत ऐसी चीज़ें जो कि याद रखने वाली चीज़ें हैं उनको ही मैंने अंडरलाइन किया। अगर आप कई बार बुक पढ़ रहे हैं तो आपको बहुत से कॉन्सेप्ट हैं वो समझ में आ जाते हैं, अगर आप सही तरीके से पढ़ रहे हैं तो उनको अपने आप को याद हो जाते हैं, वो भूलते नहीं हैं। तो कोई भी फैक्ट वाली चीज़ें होती हैं जैसे books of the east series किसके अंडर में लिखी गई, तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो याद रखने लायक हैं उन्हीं को मैं अंडरलाइन करता हूँ। कई बार मैं एक्स्ट्रा उनको ऊपर लिख भी लेता हूँ बुक के मार्जिन पे। तो ये है मेरा तरीका। तो अब देखें उसके बाद आ जाता है early history of India by Vincent Arthur Smith. ये first systematic historical work of the ancient history of India भी इसको कहा जाता है। ये 1904 में ये बात लिखी गई थी। सन जानने की यहाँ पर जरूरत नहीं है, आप ऑथर का नाम याद कर लें, वही बड़ी बात है। नेक्स्ट आ जाएंगे आर जी भंडारकर, जिनके बारे में आप पढ़ते होंगे मॉडर्न हिस्ट्री में, जिसमें आप पढ़ते होंगे आर जी भंडारकर बहुत ही बड़े समाज सुधारक थे। ये खिलाफ थे चाइल्ड मैरिज के खिलाफ थे, कास्ट सिस्टम के खिलाफ थे और ये समर्थक थे विडो रिमैरिज के। और इन्होंने ही क्या किया था कि political history of the Deccan को लिखा था, जिसमें इन्होंने सतवाहनाज और हिस्ट्री ऑफ वैष्णवाइज और अदर सेक्ट के हिस्ट्री को इन्होंने लिखा था। नेक्स्ट आ जाते हैं वी के रजवाड़े। वी के रजवाड़े ने काफी फेमस काम किया था। इन्होंने क्या किया था, history of the institution of marriage, हमारे कंट्री में किस प्रकार से मैरिज होती रही है, उनका क्या सिस्टम रहा है, इसकी इन्होंने स्टडी की थी और इन्होंने मराठी में इसके बारे में 1926 में लिखा था। नेक्स्ट आ जाएंगे पांडुरंग वमन काने, इन्होंने लिखा था हिस्ट्री ऑफ धर्मसूत्रा। अगर आप अभी तक देखें टेक्निकली तो आरजी भंडारकर के अलावा कोई भी पॉलिटिकल हिस्ट्री नहीं लिख रहा है, अधिकतर लोग रिलीजियस हिस्ट्री ही लिख रहे हैं। उसके बाद आ जाएंगे देवदत्त रामकृष्ण भंडारकर, इन्होंने काफी लिखा था अशोका के बारे में। ये एपिग्राफिस्ट थे, यानी कि एपिग्राफ्स को स्टडी करते थे और इन्होंने काफी साइंटिफिक तरीके से चीजों को लिखा है। ऐसा यहाँ पे डिटेल में नहीं लिखा है, लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये एक साइंटिफिक अप्रोच है इनके लिखने की। जब हम हिस्ट्री लिखते हैं तो उसकी बहुत सी अप्रोच हो सकती है। जैसे कुछ लोग हिस्ट्री को रिलीजियस पर्सपेक्टिव से लिखते हैं तो उसमें भी रिलीजियस में कुछ लोग होते हैं जो ज़्यादा काल्पनिक अवधारणाओं पर चले जाते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो कि रिलीजियस टेक्स्ट को उतना तवज्जो नहीं देते हैं। वो कोई एविडेंस मिलता है, खुदाई से निकलता है, कोई एपिग्राफ निकलता है, कोई लैंड रिकॉर्ड या इस टाइप के डॉक्यूमेंट जो कि लोगों की रेगुलर लाइफ को या पॉलिटिकल लाइफ को बताते हों, तो उस पर डिपेंड रहते हैं, तो उनको ज़्यादा साइंटिफिक हिस्ट्री हिस्टोरियन कहा जाता है। और जो हमारे राइटर हैं इस बुक के r s sharma, वो famous scientific historian of the India के नाम से जाने जाते हैं और वो ए एल बसम के स्टूडेंट थे। ए एल बसम जो फेमस हिस्टोरियन है वो भी एक तरीके से साइंटिफिक हिस्टोरियन के नाम से जाने जाते हैं। ये लोग धर्मशास्त्र वगैरह पे बहुत कम रिलाई करते हैं और ज़्यादा रिलाई करते हैं जो कोई भी एविडेंस निकलते हैं खुदाई करने से या कोई लैंड रिकॉर्ड या इस टाइप के डॉक्यूमेंट्स पे डिपेंड रहते हैं। तो हम देखें तो देवदत्त रामकृष्ण भंडारकर भी एक एपिग्राफिस्ट थे। नेक्स्ट आ जाएंगे हेमचंद्र राय चौधरी। ये इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने Ancient India की हिस्ट्री लिखी थी from the time of Bharat या महाभारत वार से लेके टेंथ सेंचुरी, सॉरी जो कि महाभारत वार टेंथ सेंचुरी बीसी में हुआ था, से लेके गुप्ता एम्पायर तक की हिस्ट्री इन्होंने लिखी थी। लेकिन इनकी जो हिस्ट्री है काफी बायस्ड है और इन्होंने कुछ चीजें वहां पर बढ़ा चढ़ा के लिखी हैं और उस समय भी इनके विचारों को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था। और सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म इनका ये है कि ये मिलिटेंट ब्राह्मणिज्म को प्रमोट करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, आप अगर शुरुआत ब्राह्मणिकल कल्चर को देखें तो ब्राह्मणिकल कल्चर या आर्यन कल्चर जो है वार बेस्ड कल्चर रही है, लेकिन अशोका की जो पॉलिसी आती है वो पीस की पॉलिसी आती है। तो ये जो है इन्होंने अपने राय चौधरी ने अपने हिस्ट्री में इंटरप्रिटेशन में ये लिखा कि अशोका की जो पीस की पॉलिसी है वो अच्छी नहीं है, जो ब्राह्मणिकल सिस्टम वार का था वो ज़्यादा सही था। अब ये आप यहाँ पर एनालाइज कीजिए कि कोई हिस्ट्री जो लिख रहा होता है, हिस्टोरियन होता है, क्या उसको इंटरप्रिटेशंस भी देने चाहिए? यानी कि वो अगर हिस्ट्री में कोई इवेंट है उसको रिकॉर्ड के बेसिस पे वो प्रस्तुत कर दे लोगों के सामने कि ऐसा हुआ था, लेकिन अगर वो ये बताने लगे ऐसा हुआ था और ये अच्छी बात नहीं है तो क्या ये साइंटिफिक अप्रोच रह जाएगी? तो ये जाहिर सी बात है, इंटरप्रिटेटिव हिस्ट्री जो है काफ़ी डिबेट का विषय हमेशा रहता है। और वेंडी डॉनिजर वगैरह राइटर जो इंडिया में बैन हो चुकी हैं, कहीं ना कहीं इंटरप्रिटेटिव हिस्टोरियन के कैटेगरी में आती हैं। नेक्स्ट आ जाएगा आरसी मजुमदार। आरसी मजुमदार ने history and culture of Indian people को लिखा था। इसके बाद आ जाएंगे के ए नीलकंठ शास्त्री, इन्होंने लिखा था a history of ancient India, और इनका जो वर्क था a history of South India, ये भी इनके द्वारा लिखा गया था। नीलकंठ शास्त्री ने अपने वर्क में cultural supremacy of the Brahmanas को बताया था कि किस तरीके से ब्राह्मण जो हैं वो सुप्रीम हैं। क्या हिस्टोरियंस को करना चाहिए, क्या साइंटिफिक अप्रोच है। नेक्स्ट आ जाएगा K P Jaiswal and A S Altekar. इन्होंने क्या किया था, इन्होंने भी हिस्ट्री के बहुत से आर्टिकल लिखे थे, लेकिन उनमें इन्होंने ये कुछ बढ़ा चढ़ा के बताया था कि इंडिजिनस रूलर जो डायनेस्टीज थी इंडिया में, जो पहले से जो राजा राज कर रहे थे, उन्होंने कितना बड़ा काम किया है कंट्री को साकाज से एंड कुषाण से बचाकर। आज जब हम हिस्ट्री लिखते हैं तो हम ये दिखाते हैं कि साकाज एंड कुषाण बाहर से भले आए, लेकिन वो किस तरीके से Indian history even Aryan tradition में वो किस तरीके से समाहित हो गए। लेकिन ये भाई साहब जो हैं, इन्होंने उस समय ये दिखाया था कि किस तरीके से ये लोग बाहरी थे और किस तरीके से जो इंडिजिनस डायनेस्टीज थे उन्होंने हमारे देश को ही मुक्त कराया था, जो कि एक सत्य नहीं है। सत्य ये है कि ये बाद में हमारे ही सिस्टम में, हमारे इंडियन सिस्टम में, आर्यन सिस्टम में ये समाहित हो गए थे। नेक्स्ट आ जाएंगे के पी जायसवाल। इन्होंने ये दिखाया था कि रिपब्लिक एग्जिस्ट करते थे एंशियंट टाइम्स में। अंग्रेज एक जमाने में कहा करते थे कि हमारी जो सभ्यता है वो काफ़ी प्रिमिटिव टाइप की सभ्यता है, राजा रानी सिर्फ अंग्रेजों के पास होते थे। तो इंडियन हिस्टोरियन के पी जायसवाल ने दिखाया था कि नहीं, हमारे यहाँ भी राजा रानी हुआ करते थे, रिपब्लिक्स हुआ करते थे और सेल्फ गवर्नमेंट की भी व्यवस्था थी। और इन्होंने इनके जो वर्क थे वो हिंदू पॉलिटी नाम के टोटल एक बुक में पब्लिश होते हैं। इसके बाद आ जाते हैं हमारे राइटर के गुरुजी की बात, ए एल बसम। ए एल बसम बहुत फेमस संस्कृतिस्ट थे और फेमस हिस्टोरियन भी थे। इन्होंने लिखा था बहुत ही famous book wonder that was India. इस पे कई बार सवाल पूछ लिया जाता है। यूपीएससी भले किताबों के राइटर के नाम ना पूछती हो, लेकिन एसएससी हुआ, स्टेट के पीसीएस हुए, ये काफ़ी सवाल पूछते हैं। नेक्स्ट आ जाएंगे डी डी कोसाम्बी। इन्होंने बुक लिखी थी an introduction to the study of Indian history और इनके वर्क्स को बाद में पब्लिश किया गया था the civilization of ancient India in historical outline नामक एक बुक में। ये जो इस टाइप के वर्क होते हैं इसको कलेक्टिव वर्क कहते हैं। एक एडिटर कोई फेमस साइंटिस्ट बैठते हैं, वो फेमस फेमस बाकी लोग के वर्क को लेते हैं या उनके वर्क के पार्ट को लेते हैं और एक बुक में पब्लिश कर देते हैं, तो ये हो जाती है कलेक्टिव वर्क्स। तो इस तरीके से ये चैप्टर जो है यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। कुछ चीज़ें और भी मैं एक्स्ट्रा आपको बता दूं, जैसे डी डी कोसाम्बी जो थे वे एक मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन कहलाते हैं और इन्होंने an introduction to the study of Indian history लिखी थी और civilization of ancient India in historical outline भी लिखी थी। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन क्या होता है। मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन एक ऐसा हिस्टोरियन होता है जो हिस्ट्री को क्लास के पर्सपेक्टिव में देखता है। इसका ये मतलब हो गया, अगर नॉर्मली हम हिस्टोरियन इस समय जो हम NCERT यूजुअली देखते हैं उनमें हिस्ट्री जो है वो रिकॉर्ड्स के बेसिस पे डायरेक्टली लिखी जाती है, किस तरीके से राजा थे, प्रजा थे, बिजनेस कैसे होता था ये। लेकिन मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन जो है वो स्टार्ट करते हैं कि उस समय की सोसाइटी किस टाइप के क्लासेज में डिवाइडेड थी और वहां से बात स्टार्ट करते हैं और ये देखते हैं कि किस टाइप से लोगों का एक्सप्लॉयटेशन होता है, किस टाइप से रिसोर्सेज का और खासकर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, जो चीज़ें समाज में हमारे सोसाइटी में जो भी वस्तुएं हम इस्तेमाल करते हैं उनके प्रोडक्शन को किस तरीके से डिटरमाइन करती है सोसाइटी, ये सारी चीज़ें वहाँ पर मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन का पर्सपेक्टिव हो जाता है। उसके बाद बहुत से अन्य हिस्टोरियंस आते हैं जिनको हम कहते हैं क्रिटिकल हिस्टोरियंस। क्रिटिकल हिस्टोरियन क्या होते हैं, वो सोसाइटी में क्रिटिकलिटी को देखते हैं, यानी कि मान लीजिए वो सोसाइटी में देखते हैं कि लोअर कास्ट का क्या स्टेटस था, वीमेन का क्या स्टेटस था, ट्राइबल्स का क्या स्टेटस था, नॉन रूलिंग अप्रेस्ड सोसाइटी के लोगों का क्या स्टेटस था, तो वो ये सारी जो चीज़ें देखते हैं वो हो जाते हैं क्रिटिकल हिस्टोरियन। तो बहुत से हिस्टोरियंस हो सकते हैं, कोई मोटा मोटा डिवीजन नहीं है। हम जब स्कूलों में पढ़ते हैं तो जो किताबें बनाई जाती हैं, कोशिश की जाती हैं कि सबसे न्यूट्रल हिस्टोरियन को लिया जाए, तो मेन जो साइंटिफिक हिस्टोरियन जिसको हम कहते हैं उनके पर्सपेक्टिव को ही लेने की कोशिश की जाती है, जो कि हिस्ट्री को एक अनबायस्ड व्यू दे सकें। तो ये वीडियो हमारा Chapter 1 और 2 को कवर कर लेता है। अगले वीडियो से हम चैप्टर 3 स्टार्ट करेंगे। और अगर आप इसी वाले बुक का ओल्ड एडिशन देखें तो उसमें ये वाला चैप्टर जो है थोड़ा नाम चेंज होगा, लेकिन वो Chapter 2 होगा, बीच में Chapter 2 गायब है, इसीलिए मैं आपको बुक से पढ़ा रहा हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.